हेलो एवरीवन, आज की रेसिपी है हमारी urad daal और मूंग दाल के बड़े, जिसे बनाना ना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो मैंने क्या किया, रात में एक दिन पहले आधी कटोरी urad daal और एक कटोरी मूंग दाल भिगो दी थी। urad daal कम इसलिए डाली थी क्योंकि थोड़ा सा डाइजेस्ट करने में टफ होती है ना, तो इस वजह से मैंने urad daal का यूज़ कम किया था। लेकिन आपको अगर urad daal पसंद है तो आप सिर्फ एक urad daal की या सिर्फ मूंग दाल की भी बना सकते हैं, लेकिन दोनों को मिला के बनाएंगे ना तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसका। अच्छे से फिर मैंने इसे दो से तीन बार वॉश कर लिया। ये दोनों ही दालें बिना छिलके वाली हैं, इसमें छिलका नहीं था। छिलका वाली भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसे भिगो दीजिए। फिर उसके बाद उसको दो जब वॉश करिए ना तो छिलका उसका अलग कर लीजिए, छन्नी से छान लीजिए। थोड़े बहुत छिलके रहेंगे भी तो कोई दिक्कत नहीं है। और अब मैंने इसे मिक्सी जार में लेके ग्राइंड कर लिया है। इसको ना तो हमें बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में दरदरा पीसना है और ना ही बहुत दरदरा पीसना है। इसे हमें मतलब मीडियम कंसिस्टेंसी में ही रखना है। अब जो बाकी का बचा हुआ था ना वो भी मैंने ले लिया है जार में। इसमें दो हरी मिर्च, एक अदरक का टुकड़ा डाल दिया। आप चाहे तो लहसुन और काली मिर्च भी डाल सकते हैं, पर बच्चों को भी खाना था इस वजह से मैंने काली मिर्च स्किप कर दी। फिर इसे बहुत देर तक फेंटना है। वो वाला वीडियो मेरा स्किप हो गया। उसमें ना आपको पानी में डाल के इसको देखना है, जब ये ऊपर आ जाए ना तो समझ लीजिए कि बहुत अच्छे से ये हमारा फिट चुका है। लेकिन इसे हमें फेंटना तभी तक है जब तक कि ये पानी में डालने के बाद ऊपर ना आ जाए। और इसके बाद इसमें आप ज़रा सा नमक ऐड कर दें और उसके बाद इसकी इस तरीके से आप सिंपल सी पकौड़ी बना लें। सिंपल पकौड़ी बना लीजिए, या तो आप जैसे बड़े का शेप होता है ना, बड़ा का शेप भी दे सकते हैं। पर ये इस मूंग की दाल थी, इसमें तो बहुत ज़्यादा स्मूथ होती है ना मूंग की दाल, तो बहुत ही ईजिली बड़ा का शेप नहीं आता, तो मैंने इस तरीके से ही बना लिया है सारा। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे बिल्कुल रुई के फूहे जैसे बने हैं। और ये जो चटनी है ना, ये चटनी की रेसिपी मैंने डाला, ये चटनी प्रीमिक्स मैंने बनाया था सर्दियों में, तब से ये मैंने फ्रिज में स्टोर करके रखा हुआ है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है। और इसमें इतना अच्छा पुदीने का और खटाई का फ्लेवर है ना, तो खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो मैं इसे क्या करूँगी, दस से पंद्रह मिनट के लिए भिगो के रख दूँगी, क्योंकि इसमें चना पड़ा हुआ है ना, तो उसको फूलने में थोड़ा सा समय लगता है। तो उसके बाद जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है और इस तरीके से काफ़ी इजी भी रहता है। अगर आप कहें तो मैं इसकी रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं चटनी प्रीमिक्स की रेसिपी। करीब तीन महीने हो गए हैं मुझे इस प्रीमिक्स को बनाए और ये अभी तक ख़राब नहीं हुआ है। तो सारी तैयारियां मैंने कर ली है। अब हल्के गुनगुने पानी में मैंने इन सारे बड़ों को डाल दिया है। और अब क्या करेंगे, पानी से थोड़ा सा इसको प्रेस करेंगे हाथों से, जिससे इसमें एक्स्ट्रा वाटर जो होगा ना वो निकल जाएगा। और इनको हम प्लेट में लगा लेते हैं। साथ में मैंने बनाई है इमली की चटनी, थोड़ी सी धनिया और प्याज काट के रखा है, दही फेंट के रखा हुआ था।
तो अब हम इसके ऊपर डालेंगे ये फेंटा हुआ दही। इसके ऊपर अगर आप डालिए तो दही को खूब अच्छे से फेंटिए, क्योंकि जब बिल्कुल स्मूथ कंसिस्टेंसी में आता है ना तभी ये देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी। और आप चटनी अब देख सकते हैं कितना अच्छा चटनी का टेक्सचर है ना। ये प्रीमिक्स इतना ज़्यादा वर्क करता है ना कि आप इसे महीना भर दो महीना स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी ऐसा कुछ चटपटा खाने का मन हो तो आपको चटनी पीसने का कोई झंझट नहीं है। ये इमली की चटनी भी मैंने घर पे ही बनाई है, इसकी रेसिपी मैंने अभी नहीं शेयर की, लेकिन अगर आप लोगों को इसकी भी रेसिपी चाहिए तो ये सिर्फ दस मिनट में बन के रेडी होती है और महीनों आप रख के खा सकते हैं। फिर मैंने डाला इसमें ऊपर से प्याज, थोड़ा सा हरी मिर्च डाला, थोड़ा सा हरी धनिया डालेंगे और इस तरीके से इसे अच्छे से हम गार्निश करेंगे। और आप चाहे तो अनार के दाने भी डाल सकते हैं, मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो नहीं डाला मैंने। और ये हम मैं हमेशा आपको बता चुकी हूँ chaat की रेसिपीज़ में कि ये धनिया, मिर्च और जीरे का पाउडर मैं बना के रखती हूँ और इसको जब हम chaat के ऊपर डालते हैं ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है chaat. तो इस तरीके से हमारा ये दही बड़ा बन के रेडी हो गया है। आप लोगों को कैसी लगी रेसिपी मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye.